नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपनी चैनल stocks education में।
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं NCL research and financial services limited. क्या इस कंपनी को बाई करना चाहिए, क्योंकि यह कंपनी जो कि अपना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल लेकर बाउंस बैक करना स्टार्ट कर दिया है, तो ऐसे में इस कंपनी का अगला टारगेट क्या बनने वाला है? जिन लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू किया था, क्या उन्हें एक बड़ा मुनाफा देखने को मिलेगा? अदरवाइज यह कंपनी फिर से रजिस्टेंस फेस करके गिरना स्टार्ट कर देगा। दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहें क्योंकि हम सब कुछ कवर करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर। लेकिन दोस्तों उससे पहले जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तो देख लेते हैं इस कंपनी के डिटेल की। दोस्तों अगर इस, इस कंपनी के फंडामेंटल की बात करें तो फंडामेंटली आपको स्ट्रॉन्ग यह कंपनी देखने को मिल जाएगा, लेकिन कंपनी में कुछ वीक पॉइंट भी आपको देखने को मिलेगा। जैसा इस कंपनी का प्रमोटर्स होल्डिंग 2.79% के साथ है। अगर इस कंपनी के फ्री कैश फ्लो की बात करें तो आप देखेंगे यह कंपनी जो कि 2.03 करोड़ का फ्री कैश फ्लो लेकर चल रहा है। कंपनी फुल्ली डेप्ट फ्री है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इन्वेस्टमेंट कंपनी की आप देखेंगे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग आपको देखने को मिलेगा 10.3 करोड़ का। तो देखते हैं इस कंपनी के और डिटेल की। दोस्तों अगर इस कंपनी के शॉर्ट टर्म के चार्ट में हम डिटेल देखें तो आप देखेंगे इस कंपनी का जो एक सपोर्ट रेंज आपको देखने को मिलेगा वो ऊपर साइड में एक रुपया छियासी पैसे और नीचे साइड में एक रुपया उनतालीस पैसे। इस कंपनी ने अपना सपोर्ट बनाया है एक रुपया तिरसठ पैसे के पास में और वहाँ से बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है। इस कंपनी का एक और सपोर्ट लेवल आपको देखने को मिल जाएगा 30 का आरएसआई लेवल। कंपनी उसके पास में जाकर सपोर्ट लिया है, यानी कंपनी ने डबल सपोर्ट लिया और यह कंपनी अब बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन एक बात का जरूर ध्यान रखें कि अब इस कंपनी में रजिस्टेंस लेवल भी आपको देखने को मिलेगा। पहला रजिस्टेंस लेवल एक रुपया छियासी पैसे का, कंपनी अगर इसको ब्रेक करके इसके ऊपर निकलता है तो दो रुपया दस पैसे का अगला रजिस्टेंस लेवल आपको देखने को मिल जाएगा। अगर यह कंपनी इन दोनों को ब्रेक करके इनके ऊपर निकल जाता है तो फिर इस कंपनी में एक बड़ी तेज़ी आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। तो जिन लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए बाई किया वो चाहे तो कंटिन्यू कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म वाले कुछ दिनों तक अपना stop loss daily to daily trail करते रहें, क्योंकि अभी हाल ही में यह कंपनी सपोर्ट लेकर बाउंस बैक कर रहा है तो इस कंपनी में थोड़ी सी गिरावट भी आपको देखने को मिल सकता है। या फिर आप चाहें तो इस कंपनी में एक रुपये अड़तीस पैसे के पास अपना स्टॉप लॉस लगाकर आगे के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। जो लोग इस कंपनी को बाई करना चाहते हैं करंट प्राइस पे बाई करें और अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.